बग्दाद में मारा कमांडर अमेरिका से सीधा युट इराक में एक बार फिर से इरान समर्थित कमांडर मारा गया है कमांडर अबू तक्वा की मौत के बाद इरान ने जबरदस थमले अमेरिका पर करने का ऐलान कर दिया है इस स्वक्त दुनिया भर की सुपर पावर थाकतें घाजा से लेकर इराक तक कोहराम मचाए हुए हैं लाशों का अमबार लग चुका है बारूदी हमले तेज होते जा रही है इंसानी चीठोडों के बीच में जंग का जुनूम इस कदर हावी हो चुका है कि एक तरफ हमास, इरान, हेजबॉल्ला, हूथी और इरान समर्थित लड़ाके आर पार की जंग पर आमादा है तो वहीं दूसरी तरफ इस रैंट और अमेरिका अपने हाई टेक हतियारों और खुफिया इंपूट के दम पर डेड़ सौ से ज्यादा मुस्लिम मुलकों के कमांडर्स को मार चुके हैं हाजा से इराक तक खूनी खतर जहां घाजा युद्ध में हमास इसरेली सेना से आखिरी युद्ध कर रहा है तो वहीं दूसरी तरफ सीरिया और इराक में इरान समर्थित लड़ाके हूथी लड़ाके और इराक में मौजूद अल नुजाबा के लड़ाके अमेरिका के सेन्य ठिकानों पर जबरदस्त हमले कर रहे हैं यहां तक की समंदर में हूथी और इरान समर्थित लड़ाके चुन चुन कर इसरेल, अमेरिका और यूरोपीय देशों के माल वाहक जहाजों पर सीधे हमले कर रहे हैं पूरा मिडल इस्ट और पश्य मेशिया इस स्वक्त तीसरे विश्य युद्ध का अखाड़ा बनता जा रहा है हम आपको इराक में हुए अमेरिका के उस क्रूर हमले के जरिये समझाएंगे कि कैसे इरान हो थी और अब अल नुजाबा के लड़ाके अमेरिका और इस्रेयल पर चुन चुन कर हमला कर रहे हैं और क्यूं अमेरिकी सेनिकों के लिए इराक और सीरिया में मौजूद सेन अड़े मौत का अड़ा बनते जा रहे हैं कमांडर अबु तक्वा की मौत इरान ने किये 88 सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि सुपर पावर अमेरिका ने 25 दिसंबर 2023 से लेकर अब तक लगातार इराक और सीरिया में हवाई हमले तेज क्यों कर रहा है और क्यूं वो चुन चुन कर सीरिया और इराक में मौजूद मिलीशिया कमांडर को बेरहमी से मार रहा है जरा चार जन्वरी 2024 के इन तस्वीरों को देखिए अमेरिकी हवाई हमलों की ये तस्वीरें इराग के मध्य बगदाद की हैं जहां अमेरिका ने अपने केलर ड्रोन से इरान समर्थित मिलीश्या के एक वरिष्ट कमांडर मुश्ताक जवाद काजिम अलजवारी अबू तक्वा को ड्रोन हमले में मार डाला है अमेरिका के ड्रोन हमले में कमांडर अबू तक्वा समेथ चार लोग मारे गए हैं जबकि छेग हायल हुए हैं इस एनिमेशन के जरिये कमांडर की मौत के पूरे सीन को समझे रिपोर्ट के मुताबे मध्य बगदाद में चार जनवरी को कमांडर मुश्ताक जवाद काजिम अलजवारी अबू तक्वा अपने अल नुजवा हेड़कॉर्टर में मौझूद था जिसके खुफिया जानकारी अमेरिकी सेना को मिल चुकी थी जैसे ही कमांडर मुश्ताक जवाद काजिम अलजवारी अबू तक्वा की कार अल नुजवा हेड़कॉर्टर से बाहर निकली तब भी उस पर अमेरिका की केलर ड्रून ने मिसाइलों से हमला कर दिया मिसाइलों का हमला इतना भयानक था कि बड़ी कार माचिस की टिप्पी की तरफ पिछक गए अमेरिका के इस हमले में कमांडर अबू तक्वा समेथ 4 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई जबकि 6 लोग घायल हो गए अमेरिका के दावे के मुताबिक इरान समर्थित शिया मिलीशिया का कमांडर अबू तक्वा अमेरिकी बलों पर हुए घातक हमलों में शामिल था इराक में अल नुजाबा ग्रुप का कमांडर अबू तक्वा इरान का कट्टर समर्थक था जो एराक से लेकर सीरिया तर अमेरिकी अट्डों पर हमले कर रहा था अबुताक्वा था अबुताक्वा इधर बगदाद में कमांडर मुष्टाक, जबाद, काजिन, अल, जवारी, अबुताक्वा की मौत के भार एरान ने अपनी सेना को पूरी तरह से तयार रहने का आदेश दें दिया है अब हम आपको ये भी बताने जा रहे हैं कि कैसे घाजा से लेकर इराक तक और इराक से लेकर सीरिया तक इसरैली और अमेरिकी सेना पर हमले हो रहे हैं ज़रा देखिए कैसे इरान समर्थित कताई भेजबुला के लड़ाकों ने उत्तरी इराक में अमेरिका के एरबिल एयर बेस पर भीशन हमले किये थे कताई भेजबुला का ये हमला अमेरिकी सेना पर बहुत भारी बड़ा था अमेरिका के मुताबिक इरान समर्थित लड़ाकों ने अमेरिकी सेना पर 25 दिसंबर 2023 को घातक हमला किया था अमेरिका ने दावा किया था कि उत्तरी इराक में मौझूद अमेरिका के एरबिल एयर बेस पर ड्रोन हमला हुआ था अमेरिका के रक्षा सचियों लॉइड ओस्टिन के मुताबिक इराक में अमेरिकी सेनिकों पर गया हमला इरान समर्थित कताई बहस बुल्ला के लड़ाकों के इस हमले में वैसे तो कई अमेरिकी सेनिक घायल हुए लेकिन तीन सेनिक बेहत गंभीर रूप से घायल हुए थे कताई बहस बुल्ला ने अमेरिकी सेनिकों पर ब्रून से हमले कैसे किये इसकी जानकारी नहीं दी गई है और ना ही घायल अमेरिकी सेनिकों के नाम बताए गए हैं इराक में कताई बहस बुल्ला के हमलों से अमेरिका बौक ला गया था मिडलीस्ट से लेकर पश्ची मेश्या थर इस्रेल और अमेरिकी सैनेट छिकानों पर हो रहे हमले साबित कर रहे हैं कि इरान रूस की शैपर अब जंग में खुल कर कूदने लगा है हूथी चुन चुन कर समंदर में इस्रेल और अमेरिकी जहाजों और टैंकरों पर हमले कर रहा है जबकि इरान समर्थित मिलीशिया ग्रूप छिप कर बड़े हमले कर रहे हैं हाना कि अमेरिकी सेना ने राश्रपती वाइडन के आदेश पर तुरंत इरान समर्थित कताई भेजबुल्ला के जहकाने पर हमला करके बतला ले लिया था जरा सोचे 25 दिसम्बर 2023 को अमेरिका ने कताई भेजबुल्ला से कैसे बतला लिया था अमेरिकी रक्षा सचियों लॉयड ओस्टिन के मताबे अमेरिकी सेना ने इरान समर्थित कताई भेजबुल्ला पर वीश अन हमले किये थी कताई भेजबुल्ला पर अमेरिका ने गहमले इराक और सीरिया में किये 25 दिसम्बर 2023 को अमेरिकी सेना ने कताई भेजबुल्ला पर हमला किया था लड़ाकों विवानों और मिसाइलों से इरान समर्थित कताई भेजबुल्ला लड़ाकों के तीन ठेकानों को अमेरिकी हमले में तबाह करने का दावा किया गया खबर के मुताविक अमेरिकी सेनिकों के घायल होने के बाद राज्श्रपदी जो बाइडन ने इरान समर्थित मिलीशिया समुहों के खिलब जवाबी का रवाई का आदेश दिया जिसके बाद ये हमले किये के घाजा से इराक तर खूनी कदर अमेरिका और इस्रेल दोनों है स्वट मिडल इस्ट से लेकर पश्चिमी एशिया तक मुस्लिम मुलकों के कमांडर्स और लडाकों को चुन-चुन कर मार रहे हैं तीन जन्वरी दो हजार चौबीस को इरानी दावों के मुताबि इस्रेल ने हमास के डिप्टी कमांडर सालेह अल अरूरी को ब्रून हमले में मार डाला था जबकि 26 दिसम्बर 2023 को सीरिया के उत्तर पूर्वी दमिश्क में आई आर जीसी के ब्रिगेडियर जनरल सैयद रजी मुसावी को मारा गया है मुसावी इरानी दूतावास से जैसे ही अपने घर पहुचे तब ही दोपहर तीन बजे उन पर इस्रेल ने तीन मिसाइलों से हमला किया जिस पे उनकी मौत हो गई थी मिसाइल हमलों की वज़े से मुसावी की लाश घर से उचल कर बगीचे में जा गिरी को मिला कर गाजा से लेकर इराग कर आर पार की जंग शुरू हो चुकी है अब देखना होगा कि इरान, रूस, लेबनान और सीरिया के खूनी वदले की आग से इस्रेल और अमेरिका कब तक जंग कर पाते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो